गाजा में इस्राइली हमलों को लेकर इस्राइल और उसके प्रधान मंत्री बंजमिन नितन्याहू के खलाफ विश्रु भर में विरूद प्रदशन हुए अब इहाली में आस्टेलिया में वहां की संसत की छट पर चड़कर लोगों ने इस्राइल के खलाफ प्रदशन किया उससे पहले अमेरिका यमन सहीत कई जगों पर इस्राइल के खलाफ प्रदशन हुए हैं इन प्रदर्शनों का इसराइल पर कोई दबाव नहीं पड़ रहा है। इसराइल पर तो दबाव नहीं पड़ रहा है लेकिन उसकी मदद करने वाला अमेरिका भी इस मामले में कोई थोस कदम नहीं उठा रहा है। यहां तक कि कुछ समय पहले अमेरिका ने इसराइल को गाजा पर हमले रोकने की चिताव नहीं थी। लेकिन इसराइल ने उल्टा अमेरिका को आंक दिखा दिया। इसके बाद भी अमेरिका ने इसराइल के खलाफ कोई बड़ा कदम नहीं उठाया। और अभी भी गाजा में हमले के लिए इसराइल को सेन ने हतियार देता जा रहा है अमेरिका के इन फैसलों से उन बातों को बल मिलता है जो अमेरिका के बारे में कही जाती है कि ये इसराइल के जरीए चुनावी फायदा उठाने में लगा है यही बात इसराइल के बारे में भी कही जाती है कि नतन्याहू अपने राज़िक फायदे के लिए युद्ध जारी रखे हुए है अब यम्नी निता सेयद अब्दुलमलिक बद्रदीन अलगूदी ने कहा है कि अमेरिकी राज़पती पत के उमिद्वार इसराइल को खुश करने की होड में है यम्नी निता ने कहा कि अमेरिकी राज़पती पत के उमिद्वारों में इस बात की होड मची है कि कौन इसराइली कबजे का अधिक समर्थन करता है आपको बता दे कि गाजा में हमास पर किये जा रहे है इसराइली हमलों के चलते अमेरिका को भी भारी मुश्किल उठानी पड़ रही है लेकिन उसके बाद भी वो इसराइली हमलों को रोपने के लिए कोई बड़ा प्रयास करता हुआ नहीं दिख रहा है इससे ये साबित होता है कि अमेरिका के वर्तमान राष्टपती जो बाइडन और राष्टपती पत के दाविदार डॉनल्ड ट्रम्प को इसराइल से बड़े फायदे की उम्मीद है इसी वज़े से बुलाल सागर से जहाजों का आवागमन बारित होने के बाद भी यूद रोपने के लिए कोई बड़ा प्रयास करता नहीं दिखता एक रिपोर्ट के मताबिक हमास के समर्थन में गूती लाल सागर से निकलने वाले जहाजों पर हमला कर रहा है अमेरिका चाहता है कि हूती जहाजों पर हमला ना करें लेकिन वो इसराइल को हमास पर हमला करने से नहीं रोप रहा है इधर हूती का भी कायना है कि जब तक इसराइल गाजा पर हमले बंद नहीं करेगा तब तक वो भी समुदरी जहाजों को नहीं निकलने देगा हाला कि अभी अमेरिका में चुनावी दोर चल रहा है ऐसे में राश्वतिपत के दोनों विद्वारों में से कोई भी इसराइल के खिलाप बैन बाजी कर अपना राजनितिक नुफसान नहीं चाहेंगे अब नमबर में चुनावी नतीजों के बाद ही इसराइल हमास युद की कोई ठोस दशा और दिशार नजर आएगी